हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि अभी हम लोग जानते हैं कि 10 तारीख को सेकंड सेमेस्टर का जो है बीसीए का सेकंड सेमेस्टर MCS-015 का एग्ज़ाम है, ठीक है। सेकंड सेमेस्टर का है, इसका नाम है कम्युनिकेशन स्किल। 10 तारीख को है इसका एग्ज़ाम आई थिंक। तो हम लोग इसका भी देखेंगे कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है और इसको किस ढंग से अभी करना है। कुछ दिन बाकी है, इसको आराम से कर सकते हैं, तो ठीक है। तो देखते हैं, देखिए सबसे पहले आप लोग को previous year डाउनलोड कर लेना है एज यूजुअल, क्योंकि previous year से ही पढ़ना है, बेस्ट ऑप्शन रहता है। तो आप लोग previous year डाउनलोड कीजिए और उसके बाद देखिए इसमें कैसा क्वेश्चन आता है। ये देखिए, हम पहले हम लोग दिसंबर 2021 का देख रहे हैं, ठीक है। तो दिसंबर 2021 में हम लोग क्या देख रहे हैं, पहला जो क्वेश्चन आ रहा है वो क्या है, पैराग्राफ है, ठीक है। ये जो देखिए पहला क्वेश्चन, ये पैसेज है, ठीक है, पैसेज है। उसके बाद पैसेज दिया हुआ है, ये देखिए पूरा पैसेज है। उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चंस है, ये पूरा क्वेश्चन है, ये एक नंबर, ये दो नंबर, ऐसे करके पूरा क्वेश्चन दिया हुआ है। ये एक नंबर है, ऐसे मतलब यही सब। और बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, ये नहीं ये आप तो ये टेन वन में भी पढ़े होंगे अच्छे से, तो वही सब चीज़ है। उसके बाद आप देखिए दूसरा क्या है, दूसरा नंबर जो क्वेश्चन है ये है, आपको लिखना है एक्टिव से पैसिव वॉइस में, ठीक है। इसमें पैसिव वॉइस दे दिया है, एक्टिव वॉइस दे दिया है, ठीक है। तो ये सब देख लीजिएगा आप लोग। उसके बाद तो एकदम सिंपल है, she has completed her graduation. उसके बाद सुटेबल क्वेश्चन टैग दे देना है, ठीक है। उसके बाद do you think that is a good film invest, ये सब प्रीपोजिशन दे देना है। ये सब सिंपल आप लोग एट नाइन टेन में जो पढ़ते आ रहे हैं वही सब है। दूसरा नंबर क्वेश्चन में वही सब आएगा। फिर तीसरा नंबर क्वेश्चन में देखिए क्या है कि एक एडवर्टाइजमेंट का रिस्पॉन्स करना है, यानी कि हम लोग को एक एप्लीकेशन लिखना है, ठीक है, ठीक है। और उसके बाद सीवी लिखना है, करिकुलम वेट, ये दोनों आप समझ लीजिए, सीवी और एप्लीकेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप यूट्यूब पे जाइएगा, how to write CV search कीजिएगा, आपको जो भी मिलेगा पहला उठाइएगा वीडियो और देख लीजिएगा कि उसमें कैसे बनाया जाता है, कैसे क्या करना पड़ता है, सिंपल। और उसके बाद जैसे एडवर्टाइजमेंट का आपको क्या लिखना है, एप्लीकेशन, एप्लीकेशन राइटिंग करके यूट्यूब पे सर्च कीजिएगा, आपको मिल जाएगा, ठीक है। और यही सब सेम क्वेश्चन रहता है, मैं आपको आगे भी बताऊंगा, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद क्या बोल रहा है कि अभी आप सेक्रेटरी हैं, इंग्लिश ईमेल लिखने बोल रहा है, ऑल द क्या बोलते हैं, मेंबर को इन्फॉर्मेशन देने के लिए ईमेल लिखना, ये भी आपको आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद ये देखिए क्या बोल रहा है, टेलीफोन कन्वर्जेशन, मतलब कि दो लोगों के बीच में बात हो रहा है, उसका आपको एक डिज़ाइन बना के मतलब देना हुआ है। जैसे हम लोग बात करते हैं हेलो गुड मॉर्निंग सर वगैरह, तो फिर उधर से रिप्लाई ओके ओके हाँ गुड मॉर्निंग, वो भी बोलता है। तो उस तरह का जो आपको है पूरा लिखना है कि कैसे बात होता है, क्या होता है, सब कुछ, ठीक है। उसके बाद अभी हम लोग आगे देखेंगे, इस तरह से आप देख लीजिए हो गया। अब हम लोग आगे कैसे बढ़ेंगे, ये देखिए ये हम लोग का दिसंबर 2021 मतलब दिसंबर 2020 उसका एग्जाम फरवरी में हुआ था इसलिए दिया हुआ है। अब देखिए इसमें पहला नंबर, इसका भी देखिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या है, वही पैसेज है, पैसेज दे दिया, उसके बाद उसका क्वेश्चन दे दिया तीन चार ठो, उसके बाद फिर वही एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस लिखने बोल रहा है, फिर चेंज करने बोल रहा है, तो वही सब चीज़ है, इनडायरेक्ट स्पीच ये सब है, एकदम सिंपल रहता है, आप लिख सकते हैं और ईजिली तौर पे। उसके बाद फिर से देखिए response of advertisement Times of India का नाम है, और उसके बाद फिर से आपको बोल रहा है write an application for the same, ठीक है। और उसके बाद सीवी, हम क्या बोले थे, ये दोनों सीवी और ये क्या बोलते हैं एप्लीकेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप एकदम अच्छे से पढ़ लीजिए सीवी कैसे बनाया जाता है एकदम अच्छे से। सीवी वही सब, सीवी मतलब अपना पर्सनल डेटा है ना, name, age, father's name, date of birth, email ID, कौन कौन सा क्वालिफिकेशन, वही सब है, ठीक है। तो वही होता है सीवी मतलब। उसके बाद फिर बोल रहा है group discussion different from an interview, पूछ रहा है कि कैसे ग्रुप डिस्कशन इंटरव्यू से अलग है, तो आप इसके ऊपर खुद से भी लिख सकते हैं कि ग्रुप डिस्कशन में क्या होता है और इंटरव्यू में क्या होता है, ठीक है। उसके बाद फिर वही बोल रहा है, आप देखिए minutes of meeting, minutes of meeting बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आते ही रहता है। तो आपको क्या क्या करना है आप समझ गए, मिनट ऑफ मीटिंग पढ़ लेना है, उसके बाद सीवी बनाना सीखना है, उसके बाद एप्लीकेशन, ठीक है। ये तीन तो क्वेश्चन कर लेंगे, इसका बहुत ये रहता है। उसके बाद फिर देखिए what the purpose of writing of minutes of meeting, purpose पूछ रहा है मिनट्स ऑफ मीटिंग का, तो आप वो लिख सकते हैं। फिर यहाँ पे कि एग्जाम्पल भी देने बोल रहा है, यानी कि मिनट ऑफ मीटिंग का एक एग्जाम्पल दे दीजिएगा, आप वो पढ़ सकते हैं। ये सब आपका बुक में अवेलेबल है, ठीक है। MCS-015 का बुक आप खोलिएगा, वहाँ पे आपको सारा दिखा देगा मीटिंग ऑफ मीटिंग का भी, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है preparation should candidate before appearing in the interview, मतलब इंटरव्यू में जाने से पहले कैंडिडेट को क्या क्या प्रिपेयर करना पड़ता है, क्या क्या प्रिपेयर करके जाना चाहिए, ठीक है। तो आप वो लिख दीजिएगा उस पर। उसके बाद फिर से देखिए in a response of advertisement, ये दूसरा साल का पेपर है, ठीक है। एक सेकंड में बता रहा हूँ ये किस साल का है, ये जून 2020 का है, ठीक है। सेम टाइप का क्वेश्चन मैंने पहले ही बोल दिया था कि ऐसा ही क्वेश्चन आएगा। फिर दो नंबर में देखिए वही सब चीज़ है, डू एज डायरेक्टेड। उसके बाद फिर तीन, तीन नंबर में वही है राइट एंड एप्लीकेशन, और फिर सीवी पंद्रह मार्क्स का है, समझे। एप्लीकेशन दस मार्क्स का, सीवी पाँच मार्क्स का, तो आपको करके जाना है ईजी तौर पे, सिंपल सब पूरा चैप्टर ही है, पूरा ईजी वाला है, तो आप इसको कर सकते हो। आप इसी तरह से देखिए दिसंबर दो हज़ार उन्नीस का देखेंगे पहला पैराग्राफ, इसी तरह का क्वेश्चन पूरा भरा हुआ है, ठीक है। तो मैं आपको बस दिखा रहा हूँ, बता रहा हूँ कि कैसे रिपीटेड क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है। मतलब वही सेम चीज़ है, चार पांच चीज़ है और उसी में आपका सारा चीज़ हो जाएगा, ठीक है। देखिए फिर से वही बोल रहा है, आधार को ये करना है, हम लोग ये तो बहुत पहले ही से लिखते आ रहे हैं ना, ऑनलाइन कंप्लेंट यानी कि ईमेल भेजना है उसको। फिर देखिए write the minutes of meeting, है ना, सेम चीज़ है। तो बस यही सब क्वेश्चन रहता है और आप आराम से इसको कर सकते हो, तो ठीक है, MCS-015 के लिए। और देखिए आपको कैसे previous year को सॉल्व करना है, ठीक है। तो अगर आप दिसंबर 2022 का एग्जाम देने वाले, मतलब अभी जो हम लोग एग्जाम देंगे वो तो दिसंबर 2022 का है, तो उसको कैसे पढ़ना है, तो दिसंबर 2022 से पहले कौन सा एग्जाम हुआ था, जून का हुआ था, है ना। तो पहले हम लोग को जून 2022 का पेपर देखना है, ठीक है। उसके बाद दिसंबर 2021 का देखना है, फिर उससे पहले क्या हुआ था, जून 2021, फिर उससे पहले दिसंबर 2020, फिर उससे पहले जून 2020। तो इस तरह से हम लोग को previous year को सॉल्व करते हैं, मतलब इस तरह से पढ़ना है, ठीक है। ये नहीं कि कहीं से 2011 का देख रहे हैं उतना नहीं, क्योंकि पैटर्न चेंज हो जाता है वक्त के साथ, ठीक है। तो हम लोग को इस तरह से करना है। तो बेस्ट ऑफ लक। और उसके बाद इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।